गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हो? आज हम पुनः एक नए टॉपिक के साथ हमारे YouTube channel physics pinnacle Saharan sir में प्रस्तुत हुए हैं और मैं उम्मीद कर सकता हूं कि अब से पहले जो भी आपको टॉपिक प्राप्त हुए हैं आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। आज हमका हमारा टॉपिक रहेगा एक समान विद्युत क्षेत्र में किसी विद्युत द्विध्रुव को घुमाने में किया गया कार्य, यानी work done in rotating electric dipole in an uniform electric field. एक समान विद्युत क्षेत्र के अंदर किसी द्विध्रुव को जब घुमाया जाता है तो कितना कार्य होगा, इसकी चर्चा आज हम करेंगे। इस टॉपिक को समझने के लिए आप इस पूरे वीडियो को देखें। जिस किसी ने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि उसको हमारे आने वाले टॉपिकों की वीडियो भी आसानी से प्राप्त हो सके। तो हम शुरू करते हैं। हम एक समान विद्युत क्षेत्र, एक समान विद्युत क्षेत्र का मतलब है कि इस विद्युत क्षेत्र में किसी भी बिंदु पर आप ई का मान देखेंगे, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान देखेंगे, वो समान रहेगा। हम दूसरे शब्दों में इसको ऐसे भी कह सकते हैं कि विद्युत बल रेखाओं की जो संख्याएं हैं वो एकांक आयतन में एक समान है, अर्थात इन बल रेखाओं के मध्य जो दूरी है वो समान है। ऐसा नहीं है कि देखो इसमें आप देखोगे परस्पर ये समानांतर हैं। अगर इस तरह की हो हमारे पास विद्युत बल रेखाएं इस तरह की हो तो यहाँ विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज़्यादा हो जाएगी और यहाँ कम हो जाएगी, तो इसको हम असमान विद्युत क्षेत्र बोलेंगे। इसलिए आप डायग्राम से देख सकते हैं कि सारी की सारी बल रेखाएं बराबर दूरी पर समान गैप में हैं, इसलिए हम इसको एक समान विद्युत क्षेत्र कहते हैं। अब इस एक समान विद्युत क्षेत्र में हमने क्या किया है कि द्विध्रुव को रखा है। मान लीजिए द्विध्रुव प्रारंभ में थीटा वन की स्थिति पे है, अर्थात विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के साथ इसका कोण थीटा बना हुआ है। हम विद्युत द्विध्रुव को समझ लीजिए। विद्युत द्विध्रुव क्या होता है? विद्युत द्विध्रुव का मतलब होता है समान व विपरीत प्रकृति के आवेश, यानी उनके परिमाण तो समान होने चाहिए और उनकी प्रकृति विपरीत होनी चाहिए किसी निश्चित दूरी पर, यानी इनके बीच की दूरी टू ए हमने कंसीडर कर ली। तो ये जो संरचना होगी इसको हम क्या कह देंगे? विद्युत द्विध्रुव। यहाँ डायग्राम से देख लीजिए, ये, ये जो मैंने पहले लाइन बनाई है, यहाँ प्लस क्यू आवेश है, यहाँ माइनस क्यू आवेश है। आप देखो दोनों आवेश क्या हैं, एक प्लस का क्यू एक माइनस का, इनके चिन्ह अलग-अलग हैं लेकिन इनके परिमाण समान हैं, इसलिए ये संरचना क्या कहलाएगी आपकी? विद्युत द्विध्रुव। और प्रारंभ में ये क्या करता है, ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के साथ थीटा वन कोण बनाता है।
अब जब किसी भी विद्युत द्विध्रुव को एक समान विद्युत क्षेत्र में रखा जाता है तो इसके ऊपर एक घूर्णन बल काम करता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, बलाघूर्ण। अगर इसको आप अध्याय प्रथम यानी फर्स्ट चैप्टर के अंदर देखेंगे तो वहाँ हमने इस टॉपिक को किया था। अगर विद्युत क्षेत्र एक समान है तो परिणामी बल शून्य होगा। ध्यान रखना ये बात बेटा कि परिणामी बल जो होता है हमारा वो शून्य होगा, लेकिन टॉर्क है ये शून्य नहीं होता, अर्थात इसके ऊपर कोई ना कोई बलाघूर्ण काम करेगा, क्योंकि बलों का युग्म बनता है इसमें। और जब समान व विपरीत बल किसी युग्म का निर्माण करते हैं तो उनके घूर्णन, उनको घुमाने के लिए जो हमारा घूर्णन बल काम करता है उसको हम क्या बोल रहे हैं, टॉर्क बोलते हैं। तो हमने प्रथम अध्याय में टॉर्क का फॉर्मूला जनरेट किया था कि टॉर्क क्या होता है, पी क्रॉस ई। यहाँ समझ लीजिए पी क्या है और ई क्या है। ये टॉर्क तो बलाघूर्ण को प्रदर्शित करेगा, यानी घूर्णन बल भी कह लो इसको। अगर आपका स्थानांतरण गति हो उस समय जो काम बल करता है घूर्णन में, घूर्णन गति में वही काम बलाघूर्ण करता है। पी क्या है यहाँ पर, बलाघूर्ण, सॉरी द्विध्रुव आघूर्ण। द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता था कि यदि आपको कोई एक द्विध्रुव दे रखा है, जैसे ये प्लस का क्यू है, ये माइनस का क्यू है, और इनके बीच की दूरी है टू ए, तो हमने परिभाषा पढ़ी थी द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि है, और द्विध्रुव आघूर्ण क्या कहलाता है कि इन दोनों आवेशों में, यानी ये जो आवेशों के युग्म हैं इनमें से किसी एक आवेश को ले लेना, चाहे प्लस के क्यू को ले लो चाहे माइनस के, चिन्ह साथ में नहीं लेना, इसका परिमाण लेना है। तो हमने एक आवेश का मान रख दिया, गुणा में इन दोनों आवेशों के बीच की दूरी कितनी है, टू ए। इस गुणनफल का मान क्या कहलाएगा हमारा, पी। पी का मतलब है विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण। तो हम समझ चुके हैं कि टॉर्क क्या होता है, पी क्रॉस ई, ये क्रॉस प्रोडक्ट है। और क्रॉस प्रोडक्ट दो तरह के, अगर आप इलेवेंथ क्लास की बात करें तो हमने दो तरह के गुणन पढ़े थे, एक था अदिश गुणन और एक था हमारा सदिश गुणन। एक था सदिश गुणन। अदिश गुणन था इसको डॉट प्रोडक्ट बोलते थे और सदिश गुणन है इसको क्रॉस बोलते थे। इन दोनों में डिफरेंस ये था कि अदिश गुणन जब डॉट होता तो थीटा कोस आता है और जब हमारा सदिश गुणन होता तो उस समय साइन थीटा आता है। तो यहाँ हमारा आप नोट करेंगे तो क्रॉस प्रोडक्ट है यानी सदिश गुणन है, तो इस क्रॉस को हटाओगे तो टॉर्क की वैल्यू क्या आ जाएगी, पी ई साइन थीटा। ये जो थीटा है ये विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता के साथ बनाता है।
अब किसी समय हमने मान लिया कि ये थीटा कोण पे था, उस समय इसके ऊपर बलाघूर्ण इतना लगा। अगर इसको अपनी स्थिति से, यानी जिस स्थिति पे था, सपोज कर लिया हमने कि ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता ई है, ये द्विध्रुवाघूर्ण है, और किसी समय इसकी स्थिति का मतलब हो गया कोणीय स्थिति है, थीटा कोण बनाता है। अगर इसको थोड़ा सा घुमा दें, आप चाहे राइट या लेफ्ट किसी भी साइड में इसको रोटेट करना, हमने थोड़ा सा घुमाना है, और जब घुमाएंगे तो इसकी स्थिति कितनी बदल गई, डी थीटा। इसको बोलते हैं हम कोणीय विस्थापन। अगर स्थानांतरण गति हो, उस समय वस्तु को एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेके जाएं, एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन पे लेके जाएं, तो उसको विस्थापन कहते हैं। यही स्थिति हमारी कोणीय गति के अंदर होती है। जब घूर्णन गति हो तो उसकी एक स्थिति से दूसरी स्थिति तक और उसको घुमाया जाए तो उसको हम कोणीय विस्थापन कहते हैं। तो कोणीय विस्थापन हमने कि कितना किया, डी थीटा। अब कार्य यानी डी थीटा कोणीय विस्थापन तक घुमाने में किया गया कार्य, कार्य की परिभाषा आप कार्य का सूत्र देख ले तो क्या होता है, बल गुणा में विस्थापन, बल गुणा में विस्थापन। अब अगर स्थानांतरण गति है तो बल गुणा विस्थापन पड़ा हुआ है। अगर हमारी गति कोणीय हो तो क्या हो जाएगा, कोणीय बल यानी घूर्णन बल और कोणीय विस्थापन। तो ये हमने सूत्र लिख दिया कि थोड़ा कार्य किया गया है, अल्प कार्य हुआ, क्योंकि इसमें विस्थापन भी तो अल्प है ना। तो क्या होगा, बल, बल कौन हो गया, कोणीय बल इंटू कोणीय विस्थापन डी थीटा। टॉर्क का मान समीकरण एक से रख देंगे। टॉर्क का मान समीकरण एक से क्या रखेंगे, पी ई साइन थीटा। अब ये कहता है अगर हमने अल्प विस्थापित किया है, थोड़ी सी मात्रा में इसको कोणीय विस्थापन पर हमने घुमाया है, तो कार्य भी क्या होगा, थोड़ा होगा, अल्प मात्रा में होगा। अब यहाँ चित्र से देख लीजिए, प्रारंभ में क्या स्थिति है इसकी, थीटा वन कोण पे, और बाद में हमने इसको विस्थापित करके किस कोण पे लेके चले गए, थीटा टू पे। तो ये कहता है थीटा वन से थीटा टू की स्थिति तक घुमाने में किया गया कुल कार्य। कुल कार्य कैसे करते हैं, हमें अगर थोड़े से कार्य का पता हो तो उससे कुल कार्य कैसे निकाला जा सकता है, कुल कार्य समाकलन करके। तो कुल कार्य हो गया डब्लू बराबर है समाकलन, कहाँ से कहाँ तक गए हम, थीटा वन से थीटा टू तक डी डब्लू। डी डब्लू क्या हो गया, हमने थोड़ा सा विस्थापन करके कार्य निकाला था। डी डब्लू का मान क्या था, टॉर्क इंटू डी थीटा, और लिमिट वही रहेगी हमारी थीटा वन से थीटा टू, यानी प्रारंभिक स्थिति माइनस अंतिम स्थिति। अब हम टॉर्क का मान रख देंगे समीकरण एक से। हमें पता है कि टॉर्क का मान क्या है, P E sine theta D theta.
अब जब समाकलन करेंगे तो समाकलन में हमें ये पता लगाना कि कांस्टेंट कौन सी राशि है और कौन सी राशि हमारी परिवर्तनशील है, यानी जिसका समाकलन करना है। ये क्या बताता है, अल्प परिवर्तन कोण के अंदर, यानी कोणीय विस्थापन में अल्प परिवर्तन, थीटा के अंदर परिवर्तन है। डी थीटा का मतलब क्या गया, थीटा के मान में परिवर्तन। तो यानी थीटा को छोड़कर बाकी सभी क्या है इसमें कांस्टेंट, और बाकी क्या क्या है इसके पास, एक तो पी है और एक ई है। पी और ई दोनों के दोनों कांस्टेंट हो जाएंगे क्योंकि ये कोण के ऊपर निर्भर नहीं करते। तो पी ई को बाहर ले लिया, समाकलन थीटा वन से थीटा टू लिमिट रखी, अंदर क्या रह गया साइन थीटा डी थीटा। हमें यहाँ ये सिंपल सा फॉर्मूला है, साइन थीटा होता है, इसका जब समाकलन करते हैं डी थीटा से तो वो माइनस कोस थीटा होता है। ये सूत्र आप याद कर लें, साइन थीटा का समाकलन क्या होता है, माइनस कोस थीटा। और इसी के साथ एक फॉर्मूला और बता देता हूँ, अगर कहीं कोस का आ जाता समाकलन करना तो ये साइन थीटा होता है सीधा ही, यानी यहाँ माइनस नहीं आता, लेकिन साइन का जब करोगे तो माइनस कोस आएगा। तो हमने यहाँ समाकलन कर दिया, साइन थीटा का क्या हो गया, minus cos theta. Minus cos theta रखते ही लिमिट रखेंगे, लिमिट रखेंगे तो लिमिट कैसे रखी जाती है, पहले upper limit minus lower limit. तो सबसे पहले मैंने क्या किया यहाँ पे, ये जो पी ई था हमारा, इसको मैं समझा देता हूँ, ये देख लीजिए, ये पी ई, ये माइनस का साइन है, इसको बाहर ले लो। जब इस माइनस साइन को बाहर लोगे तो क्या हो गया, माइनस पी ई, ये ऐसे बचेगा कोस थीटा, लिमिट होगी थीटा वन से थीटा टू, मान रख दें माइनस पी ई ऐसे का ऐसा, ब्रैकेट कोस, यहाँ लिमिट पहले ऊपर वाली रखनी है, यानी ये जो थीटा दिया इसकी जगह क्या रख दिया, theta two minus cos theta one. अब इस माइनस को अंदर वापस ले जा सकते हैं, ये माइनस अंदर जब एंट्री कराओगे इसकी तो प्लस वाला है ये तो माइनस का हो जाएगा, और ये माइनस वाला है ये प्लस का हो जाएगा, तो चिन्ह पलट जाएंगे और हमारा फाइनली क्या हो जाएगा, पी ई, ये माइनस अंदर लेके तो ये वाला पार्ट क्या हो गया प्लस में, इसलिए आगे रख दिया, और ये वाला माइनस में हो गया, इसको हमने पीछे रख दिया। समीकरण दो ये कार्य को प्रदर्शित करेगा। तो जब एक समान विद्युत क्षेत्र में किसी द्विध्रुव को थीटा वन कोण से थीटा टू कोण तक घुमाने में किया गया कार्य किसके बराबर होगा, समीकरण दो में दिए गए सूत्र के बराबर हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए इसकी विशेष स्थितियां, सूत्र वही रखना है, विशेष स्थितियां क्या-क्या हो सकती हैं। देखिए पहली स्थिति मैं बताता हूँ। ये कहता है कि अगर प्रारंभ में हमारा, प्रारंभ में ये विद्युत क्षेत्र की तीव्रता थी हमारी ये वाली, ई की दिशा है। ये कहता है प्रारंभ में द्विध्रुव इसी दिशा में हो हमारा प्लस क्यू और माइनस क्यू। ये प्रारंभिक स्थिति है। प्रारंभिक स्थिति जब दोनों समानांतर होंगे थीटा वन का मान क्या हो जाएगा? ज़ीरो। अब इसको यहाँ से घुमाना शुरू किया इस दिशा में, किसी कोण थीटा तक इसको घुमाया गया, यानी किसी द्विध्रुव को विद्युत क्षेत्र में थीटा वन बराबर ज़ीरो से थीटा टू बराबर थीटा तक, यानी ज़ीरो से थीटा कोण तक घुमाने में किया गया कार्य। तो हमारा समीकरण दो का जो सूत्र है उसमें क्या करेंगे, थीटा वन की जगह ज़ीरो रख देंगे और थीटा टू की जगह थीटा रख देंगे। ये देख लीजिए, W is equal to P E cos, यहाँ थीटा वन था तो थीटा वन की जगह क्या रखा, ज़ीरो, और थीटा टू की जगह रख दिया थीटा। आप सब जानते हैं कोस ज़ीरो का मान कितना होता है, कोस ज़ीरो का मान एक होता है, तो ये हमारा मान रख दिया हमने, कोस ज़ीरो को एक रख दिया यहाँ। तो क्या बनेगा, W बराबर है P E bracket cos zero को वन रखा, माइनस कोस थीटा की वैल्यू कोस थीटा रख दी। ये हमारा पहला केस हो गया। ये केस कब है, जब किसी द्विध्रुव को विद्युत क्षेत्र की दिशा के समानांतर स्थिति से किसी कोण थीटा तक घुमाया जाता है। दूसरा केस देख लीजिए। दूसरे केस में क्या कहता है, यदि विद्युत द्विध्रुव को स्थायी संतुलन, एक बात और ध्यान दें, स्थायी संतुलन का मतलब ये होता है कि हमारा विद्युत द्विध्रुव विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की दिशा में है, अर्थात ये दोनों परस्पर समानांतर हैं, एक ही दिशा में हैं, तो वो स्थायी संतुलन की अवस्था में था। और स्थायी संतुलन अवस्था का मतलब हो गया ये विद्युत क्षेत्र की दिशा ई थी, इसी दिशा में द्विध्रुव है हमारा पी। अब क्या करना है, इसको theta is equal to zero से इसके लंबवत लेके जाना है हमें, 90 डिग्री क्या होता है लंबवत। तो हम ये कह सकते हैं कि द्विध्रुव को स्थायी संतुलन से थीटा टू बराबर है 90 डिग्री तक घुमाने में किया गया कार्य। तो वही केस हो गया हमारा, थीटा वन की जगह जीरो रख देंगे सूत्र में और थीटा टू की जगह 90। तो डब्लू बराबर है पी ई कोस जीरो, ये थीटा वन की वैल्यू, ये थीटा टू की वैल्यू। हमें पता है कोस जीरो की वैल्यू क्या होती है, कोस जीरो की वैल्यू वन होती है, तो ये वन हो गया। और कोस नब्बे क्या होता है, शून्य, तो कोस नब्बे को हमने क्या रख दिया, शून्य। तो वन माइनस जीरो क्या हो जाएगा, वन, वन से पी की गुणा करोगे तो हमारा आंसर हो जाएगा डब्लू बराबर है पी ई। थर्ड केस हम ये बना सकते हैं कि यदि द्विध्रुव स्थायी संतुलन, स्थायी संतुलन मैंने समझा दिया कि विद्युत क्षेत्र की दिशा में विद्युत द्विध्रुव स्थित है, से थीटा टू बराबर एक सौ अस्सी, यानी 180 कोण का मतलब है विपरीत दिशा में, विपरीत दिशा में, यानी विद्युत क्षेत्र के समानांतर में था विद्युत द्विध्रुव, अब उसको क्या कर दिया हमने, उसके विपरीत दिशा में घुमाया गया। तो इसका अर्थ क्या हो गया कि थीटा वन का मान तो जीरो और थीटा टू का मान कितना हो गया वन एट्टी। तो सूत्र समीकरण दो में रखो, पी ई कोस, यहाँ थीटा वन की वैल्यू, यहाँ थीटा टू की वैल्यू।
हमें पता है कोस जीरो का मान कितना होता है एक, ये कोस जीरो का मान कितना हो गया एक, और कोस 180 का मान क्या होता है माइनस एक। बाहर माइनस है, माइनस और माइनस क्या हो जाएगी प्लस, वन प्लस वन कितना हो गया टू। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा W is equal to two P E. यानी अगर हम किसी द्विध्रुव को विद्युत क्षेत्र की दिशा से विद्युत क्षेत्र की दिशा के विपरीत घुमाते हैं तो किया गया कार्य दो गुना गुना में पी ई के बराबर हो जाएगा। पी यहाँ पर क्या है, पी विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण है और ई विद्युत क्षेत्र की तीव्रता है। नेक्स्ट केस है, यदि द्विध्रुव को थीटा वन बराबर नब्बे से थीटा टू बराबर थीटा पर, यानी अब केस विचित्र केस है ये, ये क्या कह रहा है, प्रारंभ में ये अगर विद्युत क्षेत्र की दिशा थी तो इसके लंबवत हमारा द्विध्रुव रखा हुआ था पी। अब इसको क्या करना है, हमने विद्युत क्षेत्र की दिशा की ओर किसी भी कोण थीटा के ऊपर इसको लेके आना है। यानी प्रारंभिक कोण कितना हो गया नब्बे, अंतिम कोण कितना हो गया थीटा, तो नब्बे डिग्री से थीटा कोण तक घुमाने में किया गया कार्य। तो हम क्या करेंगे, समीकरण दो में थीटा वन को 90 रख देंगे, जो थीटा वन था उसका मान हमने 90 रख दिया, थीटा टू का मान थीटा रख दिया। तो कोस नब्बे का मान क्या होगा जीरो और कोस थीटा का मान थीटा। तो हम देख लीजिए यहाँ, यहाँ क्या बन जाएगा हमारा W बराबर है पी ई, डब्लू बराबर क्या हो गया पी ई कोस थीटा। आप थोड़ा सा सुधार करें, इसमें ये थोड़ा सा गलत लिखा गया है, इस टर्म को काट के ऐसे लिखेंगे W बराबर है P dot E, dot लगा देंगे इस क्रॉस की जगह पे, इसको थोड़ा सा चेंज कर लें क्योंकि कोस थीटा होता है तो डॉट प्रोडक्ट आता है, ये इसको हटा दें यहाँ से। ये हमारा नेक्स्ट केस था। उसके बाद इससे संबंधित एक न्यूमेरिकल की बात कर लेते हैं हम। देखिए स्टूडेंट्स, हम क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन में कहता है एक विद्युत द्विध्रुव में प्लस वन माइक्रोकुलाम और माइनस वन माइक्रोकुलाम के दो बिंदु आवेश हैं। यानी ये हमारा एक द्विध्रुव है, एक प्लस वन माइक्रो है, एक माइनस वन माइक्रो है, कुलाम आवेश है। एक दूसरे से दो सेंटीमीटर, इनके बीच की जो दूरी है वो कितनी है टू सेंटीमीटर। सबसे पहला काम हमारा P निकालना होगा, क्योंकि हमें द्विध्रुव में P नहीं दे रखा, हमें द्विध्रुव में क्या दे रखा, आवेश दे रखे हैं और आवेशों के मध्य दूरी दे रखी है। तो हम आसानी से P निकाल सकते हैं। P निकालने का तरीका देखिए। P क्या होता था, किसी भी एक आवेश का परिमाण और उनके बीच की दूरी। आवेश कितने हैं, वन माइक्रोकुलाम, एक गुणा में माइक्रो होता दस की माइनस छः, दूरी कितनी दे रखी है? टू सेंटीमीटर। दो सेंटीमीटर इसको मीटर में बदलोगे तो हंड्रेड से डिवाइड कर दो तो कितना हो जाएगा, ये हंड्रेड है, इसका मतलब हो गया ten raise to power two है। तो इसको हम क्या लिख देंगे, is P is equal to ten raise to power minus six into two into ten raise to power minus two, और सोल्व करोगे तो two into ten raise to power minus eight coulomb metre. ये हमने पी की वैल्यू निकाल ली। पी की वैल्यू कितनी निकल गई, two into ten raise to power minus eight coulomb metre. उसके बाद, उसके बाद कहता है यह द्विध्रुव इतने वोल्ट मीटर, वोल्ट मीटर किसकी यूनिट है, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की। और विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी दे रखी है इसने, one point zero ten raise to power five volt per metre के समरूप विद्युत क्षेत्र में स्थित है। यानी हमें पता लग गया कि P बराबर है two into ten raise to power minus eight coulomb metre का जो हमारा द्विध्रुव है कूलाम मीटर का, वो E is equal to one point zero ten raise to power five volt per metre का लो या न्यूटन पर कूलाम इस विद्युत क्षेत्र में रखा गया है। अब क्या करना है हमें, अब देखिए पहला बोल क्वेश्चन कहता है ये विद्युत द्विध्रुव पर विद्युत क्षेत्र द्वारा लगने वाले अधिकतम बलाघूर्ण। तो हमें इसका मतलब क्या हो गया, बलाघूर्ण का पता होना चाहिए। बल आघूर्ण होता है टॉर्क, और टॉर्क सूत्र था पी ई साइन थीटा। ये हमारा सूत्र है, आपको ध्यान होना चाहिए कि सूत्र होता क्या है हमारा। पी का मान हमने निकाल लिया था, कितना आया था, two into ten raise to power minus eight. E का मान दिया हुआ है one point zero ten raise to power five into अधिकतम मान, इसके अधिकतम मान के लिए थीटा कितना होना चाहिए, नब्बे डिग्री। क्यों, अगर थीटा नब्बे डिग्री होगा उसी समय साइन नब्बे का मान एक होगा, तो अधिकतम मान के लिए कितना हो गया, वन। इसको प्रॉपर तरीके से ऐसे लिख सकते हो, torque is equal to P E sine theta. Torque maximum यानी अधिकतम मान कब होगा, पी ई साइन नब्बे डिग्री। ये ध्यान रख लेना, ये फॉर्मूला है। जब टॉर्क मैक्सिमम हो यानी लगने वाला बलाघूर्ण, बल आघूर्ण अधिकतम हो तो थीटा का मान कितना होता है, नब्बे, और साइन नब्बे का मान कितना हो गया, एक। तो सूत्र क्या बन गया, पी इंटू ई। हमारे पास torque maximum P into P का मान हमें पता है, ई का मान पता रख देंगे तो क्या बन जाएगा, torque maximum is equal to P का मान हो गया two into ten raise to power minus eight और इसका मान हो गया one point zero ten raise to power five.
वन से टू की मल्टीप्लाई करोगे टू, ये माइनस एट है प्लस का फाइव है, तो माइनस के बचेंगे कितने, थ्री, माइनस थ्री। ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसके साथ इसकी यूनिट लगा दो न्यूटन मीटर। तो अधिकतम टॉर्क या अधिकतम बलाघूर्ण का मान कितना हो गया, दो गुणा में दस की माइनस तीन। ये हमारा फर्स्ट ऑप्शन था, यानी फर्स्ट ए भाग था। ब भाग देखिए, द्विध्रुव पर स्थायी संतुलन की स्थिति में, द्विध्रुव पर स्थायी संतुलन की स्थिति में स्थितिज ऊर्जा। स्थायी संतुलन का मतलब क्या है, थीटा का मान कितना हो, जीरो डिग्री। तो हम पहले कार्य का यानी स्थितिज ऊर्जा का सूत्र देख लेते हैं। स्थितिज ऊर्जा का सूत्र क्या था, minus P E cos of theta. ये हमारा ऊर्जा का सूत्र है। माइनस पी का मान हमें पता है two into ten raise to power eight minus का ई का मान कितना है, एक गुणा में दस की प्लस फाइव, और यहाँ स्थायी संतुलन दिया हुआ है। स्थायी संतुलन का मतलब हो गया theta is equal to zero, तो cos of zero degree, cos zero का मान क्या होता है एक, इसकी और इसकी मल्टीप्लाई करोगे तो वापस क्या आंसर हो जाएगा, U is equal to minus two into ten raise to power minus three joule. इसको एक बार आप कॉपी में लिख के देख लें, समझ में आ जाएगा। ये हमारा ब भाग था। तीसरे केस में क्या कहता है, द्विध्रुव की स्थायी संतुलन की स्थिति से 180 घुमाने पर, यानी थीटा वन का मान कितना हो गया जीरो। पहले कहाँ पे है वो, स्थायी संतुलन। स्थायी संतुलन का मतलब होता है कि दिया गया विद्युत द्विध्रुव विद्युत क्षेत्र की दिशा के समानांतर है, अर्थात दोनों के मध्य प्रारंभिक कोण का मान शून्य डिग्री है। Theta one is equal to zero से कहाँ घुमाया है, 180। थीटा टू का मान कितना हो गया, 180। समीकरण दो वाला अपना सूत्र देख सकते हैं। समीकरण दो में क्या था आपको याद है समीकरण दो, तो वहां से आप मान निकाल सकते हैं। समीकरण दो क्या कहता है, U is equal to minus P E cos theta one minus cos theta two. मान रख देंगे minus P E cos theta one cos zero minus cos एक सौ अस्सी, तो कितना बन जाएगा, कोस एक सौ अस्सी का मान माइनस एक, कोस जीरो का मान एक, ये माइनस का वन और बाहर माइनस है प्लस वन, तो u is equal to क्या बनेगा हमारा टू पी ई मान हमें पता दो गुना में P का मान कितना है, दो गुना में दस की माइनस आठ, ई का मान कितना है दस की पावर पाँच। सोल्व करें, दो और दो चार, ये माइनस आठ है, ये पाँच है, तो माइनस का तीन जूल। ये हमारा आंसर हो जाएगा सह भाग का। नेक्स्ट भाग में क्या कहता है कि द्विध्रुव को विद्युत क्षेत्र की दिशा में 90 डिग्री घुमाने में किया गया कार्य, यानी विद्युत क्षेत्र की दिशा में था वो थीटा वन बराबर जीरो था, और कहाँ तक घुमाया, theta two is equal to नब्बे डिग्री तक घुमाया है। तो थीटा वन का मान जीरो रखो, थीटा टू का मान नब्बे रखो। सो हमारे पास फॉर्मूला है ही, u बराबर है पी ई, ब्रैकेट लगाएंगे cos theta one minus cos theta two, रख दे मान पी ई ब्रैकेट में। थीटा वन विद्युत क्षेत्र की दिशा में था कोस जीरो, कहाँ तक लेके गए नब्बे डिग्री। कोस जीरो का मान कितना होता है एक, और कोस नब्बे का मान जीरो, तो ये भाग खत्म हो जाएगा। तो क्या बन गया पी इंटू ई, ये यू का मान। पी और ई के मान रख देते हैं। जब पी और ई के मान रखोगे तो यू बराबर है पी का मान हो गया दो गुना में दस की माइनस आठ, ई का मान हो गया एक दशमलव जीरो गुना दस की घात है प्लस का पाँच। ये एक है, ये दो है, गुणा करोगे तो दो एकम दो, ये माइनस आठ है, ये पाँच है, तो माइनस का तीन, और ये जूल। ये हमारा थर्ड क्वेश्चन हो जाएगा। इस तरीके से हम किसी एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव को घुमाने में किए गए कार्य का व्यंजक और इससे संबंधित न्यूमेरिकल को हम आसानी से कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको ये टॉपिक समझ में आएगा। एक बार इसको लिख के देख लें, मैं एक इसमें जो कमी है उसको एक बार देख लें। मैंने इसमें एक छोटी सी कमी की हो गई मेरे से अनजाने में। ये जो आपका आर्टिकल है इसको सुधार लें। मैंने ऊपर भी बताया, अब मैं दोबारा फिर आपको लास्ट में बताता हूँ कि ये डब्लू है जो हमारा, इसके इस स्थान पे इसको काट के इसकी जगह लिखना है W is equal to minus P dot E। ये जो मैंने क्रॉस लगा दिया इसको जगह पे डॉट शब्द का प्रयोग कर लें आप। बाकी इस आर्टिकल में कोई समस्या नहीं है। जिस बच्चे ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर ले ताकि उसको निरंतर वीडियो प्राप्त होते रहें और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें। धन्यवाद।